नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Polycab India के ऊपर। काफी लंबे समय से ये हमारी लिस्ट में है Polycab India. 900 पे हम लोगों ने इसको फर्स्ट टाइम परचेस किया था। 1800 से हम लोगों ने वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था इसके ऊपर और काफी सारे वीडियोस बनाए हैं Polycab India के ऊपर, जिसमें लंबे टारगेट भी आपको बताए हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट करेंगे तो काफी सारे वीडियोस आपको दिखाई देंगे Polycab India के ऊपर स्टार्टिंग से ही। अब यहाँ पे आ, कंपनी का आईपीओ प्राइस और आज जो करंट प्राइस देखते हैं तो करीब करीब 8-9 गुना ये मल्टीप्लाई हो चुका है। मतलब शेयर होल्डर को अच्छा खासा पैसा मिला है अगर किसी ने Polycab India का अभी तक भी शेयर नहीं बेचा है लास्ट फाइव ईयर के अंदर करीब 700 750 परसेंट के रिटर्न मिले हैं इसके अंदर। तो यानी जो रिटर्न है वो काफी अच्छे हैं, काफी ज्यादा है, तो आप वैसे देखना चाहिए। एंड यहाँ पे हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं, quarter second F I twenty four का जो रिजल्ट आया है ना, उससे हम लोग इसका Fair value, एक एस्टिमेट Fair value बताएंगे कि इसके एस्टिमेट Fair value क्या निकल के आ रहा है। एंड एफ आई ट्वेंटी सिक्स में जो इनका रेवेन्यू गाइडेंस है उससे ये कितना दूर है, ये अचीव कर पाएगा नहीं कर पाएगा, उसके अकॉर्डिंग इसका एक प्रोजेक्टेड, इसका टारगेट क्या होगा एफ आई ट्वेंटी फाइव के अंदर, सॉरी एफ आई ट्वेंटी सिक्स के अंदर, वो हम निकालेंगे। एंड जिससे आपको क्या होगा, जिससे आप ये पता कर पाएंगे अगर आपको परचेस करना है ना तो एक रेंज पता चल जाएगी कि इस रेंज में ये आपका परफेक्ट बाय होगा, यानी रिस्क और रिवॉर्ड आपको पता चलेगा तो आप अच्छी परचेजिंग प्राइस आपकी होगी। और अगर आप सेल करना है मान लीजिए साल दो साल तीन साल के अंदर, तो आपकी सेलिंग प्राइस भी अच्छी होगी। तो एक एस्टिमेट आपको मिल जाएगा कि एफ आई ट्वेंटी सिक्स या दो हज़ार छब्बीस बोल लीजिए, इसका टारगेट क्या हो सकता है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए क्योंकि इसमें काफी इंटरेस्टिंग चीजें मिलेगी, जहां पे हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं, कंपनी की ऑर्डर बुक, कंपनी का कैपेक्स और जो अभी फिलहाल जो मार्जिन्स है और जो रेवेन्यू है वो कैसे हैं और कैसे रहेंगे, ये सब कुछ आपको पता चल पाएगा। जिसमें ओवरऑल कंपनी का आप मार्केट कैप देखते हैं तो मार्केट कैप करीब करीब सेवेंटी नाइन एटी थाउजेंड करोड़ के आसपास हो चुका है। फिफ्टी फाइव हंड्रेड ये ऑल टाइम हाई टच करके आ चुका है, यानी करीब करीब फिफ्टी फाइव हंड्रेड से छह रुपए नीचे है, पूरा फिफ्टी फाइव हंड्रेड इसने टच नहीं किया है। और यहाँ पे स्टॉक प्राइस टू अर्निंग जो है फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव हो चुका है। इसमें सबसे अच्छी बात क्या रही है, इसमें जो रिवॉर्ड मिला है ना मेनली वो मिला है प्राइस टू अर्निंग एक्सपेंड का, क्योंकि जब हम लोगों ने Polycab India को कवर किया था जब ये ट्वेंटी के पी पे खड़ा था, ट्वेंटी के पी से आज ये फिफ्टी के पी पे हो चुका है, यानी टू पॉइंट फाइव टाइम्स सिर्फ इसमें वैल्यू एक्सपेंशन हुआ है, जिस वजह से शेयर होल्डर को एक अच्छा खासा रिवॉर्ड मिला, यानी डबल आप बोल सकते हैं। अगर जहां सौ के दो सौ बनने चाहिए थे वहां सौ के पांच सौ बने हैं आ, सिर्फ प्राइस टू अर्निंग एक्सपेंशन होने से। तो ये फायदा मिलता है। अगर जैसे हम लोगों ने डीमार्ट की बात की थी, डीमार्ट का प्राइस टू अर्निंग हंड्रेड के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो वहां पे एक्सपेंशन होने के चांसेस ही नहीं है, वहां पे जो श्रिंक है वैल्यूएशन वो हो सकती है, तो उसका एक नेगेटिव इफेक्ट जो रहेगा फ्यूचर के अंदर वो शेयर होल्डर को भुगतना पड़ेगा। पर इसमें अभी भी चांसेस है जो प्राइस टू अर्निंग एक्सपेंशन हो रहा है, क्योंकि लाइक आप इसको कंपेयर कर सकते हैं अदर कंपनी से, लाइक हैवेल्स हो गया एंड वायर्स एंड केबल्स में और भी कंपनीज है लाइक केईआई, एंड जो अभी लिस्टेड हुआ है रिसेंटली आर आर केबल, तो उसका प्राइस टू अर्निंग भी काफी ज्यादा है, यानी एटी एक्स पे वो चल रहा है, तो उसके कंपैरिजन में ये अभी भी 49 50 एक्स पे चल रहा है। तो अभी ये एक आपको एस्टिमेट मैं बता दूंगा इसका Fair value क्या निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे अभी करंट प्राइस चल रही है 5292, जिसमें सबसे पहले हम लोग रेवेन्यू पे नजर डालते हैं, इसका रेवेन्यू क्या चल रहा है। रेवेन्यू वैसे देखते हैं तो सितंबर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो रेवेन्यू है वो करीब करीब 26% का बढ़ा है। ये 3332 करोड़ का रेवेन्यू बढ़ के 4218 हो चुका है। पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रेवेन्यू जो है वो सिंगल डिजिट में बढ़ा है, यानी 8% का। तो ये इतना स्ट्रांग नहीं है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। एंड इसके साथ ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये 13% है, करीब करीब ये 12 पॉइंट कुछ ही परसेंट थे, यानी 12.8% थे, जो बढ़ के अभी फिलहाल जो है वो हो चुके हैं 14% के आसपास। 14 पॉइंट ये निकल के आ रहे हैं एग्जैक्टली 14.4। तो ये जो मार्जिन है उसमें अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखा गया है। एंड इसके बाद फाइनली प्रॉफिट की बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट में काफी अच्छा उछाल देखा गया है। 271 करोड़ का जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ के 430 करोड़ हो चुका है। तो इसमें आप ईयर ऑन ईयर बेसिस में देखेंगे तो 59% का नेट प्रॉफिट बढ़ा है। And quarter on quarter basis में सिंगल डिजिट में है, सिंगल डिजिट में भी करीब करीब 7% का ही नेट प्रॉफिट बढ़ा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जो रिजल्ट है वो उतनी स्ट्रांग नहीं है, पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफी स्ट्रांग है। वो यहीं से पता चल जाता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, जब भी कंपनी हाईएस्ट रिजल्ट देती है एक बार तो वहां से एक आइडिया लग जाता है कि लगभग इस रिजल्ट यानी 428 करोड़ का जब प्रॉफिट आया था कंपनी का और जो रेवेन्यू आया था और जिस कारण से इसका 28 का पी है, तो ये आने वाले अगले 3-4 क्वार्टर कंपनी को मार्केट वैल्यू करने लग जाता है। मतलब ये मानने लग जाता है जो हाईएस्ट एवर रिजल्ट दिए हैं, हाईएस्ट एवर जब प्रॉफिट आया है लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में या ईयर ऑन ईयर बेसिस के कंपैरिजन में, तो मार्केट उस हिसाब से रिवॉर्ड करता है। तो मार्केट ने वैसे ही रिवॉर्ड किया और कंटिन्यूअसली इसके जो प्रॉफिट है वो 400 करोड़ के ऊपर आ रहे हैं, तो यहाँ आपको दिखाई भी दे रहा है। तो फिलहाल अब ये समझना है कि इसका ट्रेलिंग 12 मंथ ये दिख रहा है आपको, इसको आप अच्छे से समझिए। ट्रेलिंग 12 मंथ में ये रेवेन्यू कितना है, 16,000 करोड़ का। जो ये 16,000 करोड़ का रेवेन्यू है, ये एफ आई ट्वेंटी सिक्स में मैनेजमेंट का गाइडेंस कितना है, 20,000 करोड़ का। यहाँ पे आप चेक भी करना चाहे तो कर सकते हैं। ऑलरेडी लास्ट ईयर जून 23 के अंदर मैनेजमेंट ने 20,000 करोड़ का करीब करीब ये एस्टिमेट दिया था। Polycab India expect to clock rupees 20,000 crore revenue ahead of F I twenty six timeline Polycab India. तो यहाँ पे करीब ये जो रेवेन्यू है ट्रेलिंग 12 मंथ आ गया, ये एफ आई ट्वेंटी फोर है, 16,146 करोड़ का हो चुका है। जो ग्रोथ आ रही है लगभग बारह और, सॉरी, बाईस और तेईस की जो ग्रोथ है, यानी मार्च 22 और मार्च 23 की रेवेन्यू ग्रोथ करीब करीब ये 15% की है। और अभी ये जो ग्रोथ को आप कंपेयर करेंगे दोनों को ट्रेलिंग 12 मंथ यानी हाफ ईयरली जा चुका है, दो क्वार्टर के रिजल्ट आ चुके हैं जिसमें ये जो ग्रोथ है वो करीब 14% है। जबकि ये मान लीजिए कि इन्होंने इस ये जो दो क्वार्टर है ना इसमें जो ग्रोथ रही है इनकी काफी फास्ट रही है, तो हो सकता है कि इस साल इनका जो एस्टिमेट जो ग्रोथ है वो 20% के आसपास रहना चाहिए। मेरे हिसाब से ये 15% से ज्यादा निकल के आना चाहिए। और अगर मान लीजिए ये 15% भी देते हैं, एफ आई ट्वेंटी थ्री से आप कंपेयर भी करते हैं तो करीब करीब अब बोल सकते हैं आप, क्योंकि जो ये एफ आई ट्वेंटी फोर में जो इनका रेवेन्यू आया है ना वो ज़्यादा आया है उम्मीद से, मतलब ये करीब 16,200 करोड़ के आसपास तो फुल ईयर का होना चाहिए था, पर ये हाफ ईयरली में ही 16,146 करोड़ का हो चुका है, तो ये काफ़ी ज़्यादा है। क्योंकि बिकॉज क्यों ज़्यादा है इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। कंपनी के रीज़न क्या है। कंपनी ने बोला है कि जो गवर्नमेंट के जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है वो काफ़ी सारे अभी इस समय रिलीज हुए हैं, तो इनको काफ़ी सारे प्रोडक्ट सॉरी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट मिले हैं जिसका बेनिफिट इनको मिल रहा है। प्राइवेट प्लेयर से भी इनको काफ़ी सारे प्रोजेक्ट मिले हैं, चाहे वो रूरल एरिया हो चाहे वो अर्बन एरिया हो, दोनों के लिए मिले हैं। एक्सपोर्ट इनका ग्रो कर रहा है, चाइना प्लस वन का बेनिफिट इनको मिल रहा है। रॉ मटेरियल की प्राइसेस स्टेबल हो चुकी है पिछले दो क्वार्टर से, जहां पे अगर ये कह रहे हैं कि जब भी रॉ मटेरियल की प्राइसेस स्टेबल होती है ना तो डिमांड में पिकअप अच्छा खासा देखा जाता है। ऑर्डर बुक देख लीजिए, ऑर्डर बुक करीब करीब छह महीने की बता रहे हैं, छह महीने की ऑर्डर बुक इनके हाथ में है, चार से छह महीने की ऑर्डर बुक। कैश जो है करीब यहां पे आपको दिखाई देगा चार सौ करोड़ का, पर आप इन्वेस्टर रिपोर्ट में जाएंगे तो वहां पे आ रहा है अठारह सौ करोड़, यानी ये अपडेट नहीं है। एटीन हंड्रेड करोड़ का कैश पड़ा है। कैपेक्स की बात करते हैं तो कैपेक्स एफ आई ट्वेंटी सिक्स में प्लांट रेडी हो जाएगा नया, जिसमें ये कैपेक्स रहेगा ओवरऑल सात सौ करोड़ का रहेगा, सेवन हंड्रेड करोड़ का, जिसमें ये ऑलरेडी तीन सौ पचास करोड़ खर्च कर चुके हैं। एडवर्टीजमेंट काफी कर रहे हैं ये लोग, वर्ल्ड कप में आप देखेंगे तो काफी Polycab Polycab India Polycab India दिखाई देगा, जिसमें इन्होंने अभी लोगो भी चेंज किया है एंड बी टू सी में ये लोग फोकस कर रहे हैं, इसलिए ये ऐड कर रहे हैं। मैनेजमेंट का कहना है कि ये ऐड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये बी टू सी में फोकस कर रहे हैं। बी टू सी में फोकस करेंगे तो इनको फायदा क्या मिलेगा, डायरेक्ट बिजनेस टू कंज्यूमर हो गया ये, तो जहां इनको फायदा क्या मिलता है, मार्जिन इंप्रूवमेंट का, यानी जो ये चौदह साढ़े चौदह परसेंट वाले मार्जिन है वो सोलह सत्रह परसेंट पे जा सकते हैं अगर ये बी टू सी पे ज्यादा फोकस करेंगे। और ये जो बी टू सी का जो रेवेन्यू है उसका दो तीन परसेंट ये स्पेंड कर रहे हैं, या दो, दो तीन परसेंट इनकी स्पेंडिंग है वर्ल्ड कप में, तो वैसे आपको समझना चाहिए। तो यहाँ पे आने वाले क्वार्टर्स अच्छे ही होंगे, कोई डाउट वाली बात नहीं है। पंद्रह परसेंट जो कंपनी का गाइडेंस है वो पूरा होगा, जिस हिसाब से मैं आपको बता देता हूं। अब यहां एक बार और समझिए आप, जैसे ये देखो अभी फिलहाल ये जो गाइडेंस के हिसाब से जो यहाँ पे रेवेन्यू आ रहा है ना निकल के, जैसे ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में सोलह हजार है, तो इसमें हम एफ आई ट्वेंटी सिक्स निकालेंगे ना, तो एफ आई ट्वेंटी सिक्स के हिसाब से ये रेवेन्यू करीब करीब बैठ रहा है, आ, ये बैठेगा करीब करीब इक्कीस बाईस हजार करोड़ का, बाईस हजार करोड़ का रेवेन्यू और इक्कीस हजार करोड़ का रेवेन्यू उसके बीच में बैठेगा, ये इक्कीस से बाईस के बीच में कहीं ना कहीं बैठेगा। आप बाईस हजार करोड़ मान लीजिए, जिसमें यहां से समझिए आप ये रेवेन्यू कितना है, सोलह हजार करोड़ का है, और ये नेट प्रॉफिट कितना है, सोलह सौ बाईस करोड़ का है। आप मान लीजिए अगर मार्जिन यही रहता है सिमिलर और टैक्स रेट भी यही रहती है, तो ये करीब करीब आप देखेंगे ना टेन परसेंट का आ रहा है, यानी नेट प्रॉफिट मार्जिन टेन परसेंट का है। ये सोलह सोलह हजार एक सौ छियालीस का टेन परसेंट निकालेंगे तो लगभग यही आएगा, मतलब टेन परसेंट या टेन पॉइंट से टेन परसेंट से हल्का फुल्का ऊपर या हल्का फुल्का नीचे, तो अप्रोक्सीमेटली आप इसको टेन परसेंट लेके चलें। अगर ये बाईस हजार करोड़ का रेवेन्यू होता है एफ आई ट्वेंटी सिक्स में, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, इतना दिमाग आपको लगाना ही नहीं है, बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन मैं आपको बता रहा हूं। जहां आपको क्या करना है, ये बाईस हजार करोड़ का टेन परसेंट आप लगा लीजिए अप्रोक्सीमेटली, ये टेन पॉइंट फाइव भी हो सकता है और नाइन पॉइंट फाइव भी हो सकता है, पर हम अप्रोक्सीमेटली टेन ले रहे हैं, ये ध्यान रखना है आपको, क्योंकि एग्जैक्ट हमें थोड़ी पता है क्या होगा, क्योंकि उस समय डेप्रिसिएशन रेट ऊपर नीचे हो सकती है, हल्की फुल्की इंटरेस्ट ऊपर नीचे हो सकता है, या कोई टैक्स रेट ऊपर नीचे हो सकती है। पर अकॉर्डिंग टू मैनेजमेंट चल रहा हूं मैं, जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है वो साढ़े नौ से साढ़े दस परसेंट के बीच में रह सकते हैं, पर हम दस परसेंट ले रहे हैं। तो आप ये बाईस सौ करोड़ होगा, बाईस हजार करोड़ का हम रेवेन्यू मान के चल रहे हैं, ये बाईस सौ होगा। और ये वन जीरो सेवन का जो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में जो ईपीएस है ना, ये एफ आई ट्वेंटी सिक्स में बढ़ के हो जाएगा, आ, कितना निकाला है मैंने, इसकी कैलकुलेशन करी है, ये हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फाइव का। तो वन हंड्रेड फोर्टी फाइव का ईपीएस हो गया। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, वैल्यू बहुत ईजी है। जैसे अभी करंट इसका पी कितना चल रहा है, करंट आप पी देखेंगे तो फिफ्टी का चल रहा है अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव का। तो अगर आप सेम पी देते हैं, मान लीजिए मार्केट अगर इसको सेम पी देता है, तो इसकी वैल्यू हो जाती है एफ आई ट्वेंटी सिक्स में सात हजार दो सौ पचास, यानी अभी चल रहा है तेईस, यानी चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, यानी अगले तीन साल बाद इसकी वैल्यू ये बढ़ेगा करीब करीब दो हजार रुपए, अठारह सौ से दो हजार रुपए के आसपास, दो हजार रुपए के आसपास ये शेयर बढ़ेगा। ठीक है, अगर इसको फोर्टी का पी देता है मार्केट, क्योंकि इसका देखो मीडियन पी कम आएगा, मीडियन पी देखो फाइव ईयर का थर्टी थ्री है, हम तो फोर्टी का दे रहे हैं, थ्री ईयर का देखेंगे तो ये थर्टी एट, थर्टी नाइन का हो गया। क्यों? क्योंकि ये जब आईपीओ आया था ना, उस समय ये पंद्रह सोलह के पी पे आया था, यानी बहुत ही रीजनेबल रेट पे आईपीओ दिया गया था। उसके कंपैरिजन में या प्राइस टू अर्निंग जब बढ़ रहा है तो उसका फायदा मिल ही रहा है। तो अब ये पंद्रह बीस के पी पे तो जाएगा नहीं, थर्टी थ्री के पी पे भी मुझे लगता नहीं है, हो सकता है चालीस के पी पे जरूर चल जाए, पर चालीस के पी पे जाएगा तो सारे ही फिर ये जितने भी इसके पीयर्स है सब जाएंगे, सबको जाना पड़ेगा। और अगर सब नहीं जाएंगे तो ये भी नहीं जाएगा अकेला। हैवल्स, क्योंकि ये हैवल्स को आप देखते हैं तो हैवल्स करीब करीब सेवेंटी के पी पे खड़ा है। जहां आप हैवल्स को देखेंगे, ये देखिए आप, ये हैवल्स आ गया सेवेंटी सिक्स के पी पे है, तो उसके कंपैरिजन में काफी कम है। हैवल्स में एफएमईजी प्रोडक्ट ज्यादा है और वायर्स एंड केबल्स का सेगमेंट कम है। इसमें वायर्स एंड सेगमेंट अठासी परसेंट है और एफएमईजी जो स्विच स्विचेस हो गए, फैन हो गए, ये करीब करीब बारह तेरह परसेंट का है। तो यहां पे अब जिस हिसाब से पॉलीकैब एक ब्रांड बन रहा है बड़ा, हैवल्स के कंपैरिजन में भी आप देखते हैं, तो हो सकता है कि प्राइस टू अर्निंग जो एक्सपेंशन है इसको मार्केट और दे, ये किसी को नहीं पता, पर दे भी सकता है। इसलिए वन फोर्टी फाइव का जो इसका ईपीएस है, जिसको आप फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, जो करंट पी है, तो सात हजार दो सौ पचास आएगी। चालीस का देते हैं जो रीजनेबल भी बोल सकते हैं बहुत ही, तो वन फोर्टी फाइव को फोर्टी का देते हैं तो अट्ठावन सौ आएगी, फाइव एट डबल जीरो, यानी तीन साल बाद इसमें कुछ खास रिटर्न नहीं बनेगा। ये मैं नहीं कह रहा, मैं तो वैल्यूएशन निकाल रहा हूं, आप ऐसे गलत ना समझे मेरे को। एंड सिक्सटी का देता है, मान लीजिए मार्केट यहां से और ज्यादा देता है, ट्वेंटी परसेंट का और यहां एक्सपेंड कर देता है, जो हो भी सकता है, तो ये किसी को मालूम नहीं है। तो वन फोर्टी फाइव को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी वैल्यू आठ हजार सात सौ रुपये हो जाती है। तो आठ हजार सात सौ रुपये होती है, तो अच्छा खासा रिवॉर्ड मिलेगा शेयर होल्डर को, वैसे आपको समझना चाहिए। एंड Fair value की हम बात करते हैं तो Fair value में भी सेम यही करेंगे। जो इसका एफ आई ट्वेंटी फोर का जो ईपीएस है वो साफ पता चल जाता है यहीं से, अब दिमाग लगाने की इतना जरूरत ही नहीं है, ये एक सौ दस रुपए के आसपास आना चाहिए।
ये 110 का 112 हो जाए, इससे ज़्यादा तो उम्मीद नहीं है। 112, 113 या 110, 110 आप लगा लीजिए। 110 को वही सेम 50 जो करंट चल रहा है उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 5500, यानी बिल्कुल Fair value के आसपास खड़ा है ये एफ आई ट्वेंटी फोर के हिसाब से। अभी तो एक हाफ ईयरली और बाकी है। एंड 40 का देता है मार्केट यानी 40 का, तो 110 को 40 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी Fair value 4400 हो गई। अगर ये मार्केट एक्सपेंशन देता है, इसको 60 का कर देता है प्राइस टू अर्निंग 50 से, तो फिर वैल्यू छियासठ सौ हो गई, यानी यहां से अभी भी करीब करीब तेरह सौ चौदह सौ रुपए यहां से और बढ़ सकते हैं। तो उस हिसाब से इसको देखना चाहिए। चार्ट के हिसाब से भी देखना चाहें तो चार्ट के हिसाब से भी देख सकते हैं। चार्ट में आपको क्या देखना पड़ेगा, चार्ट में यहां सबसे पहले ये देखेंगे तो पिछले पांच साल में 721 परसेंट का रिटर्न बना है, काफी अच्छा बना है। एक साल में 100 परसेंट यानी डबल रिटर्न बना है, जबकि एक साल में बाजार भी कोई कुछ खास चला नहीं है। तेरह चौदह परसेंट से निफ्टी चली, उसके कंपैरिजन में 100 परसेंट चला है, क्योंकि प्राइस टू अर्निंग एक्सपेंशन इसको ज्यादा आ, मतलब वो रहा है, बेनिफिशियल रहा है इस शेयर के लिए, शेयर होल्डर को इसी का फायदा ज्यादा मिला है। एंड यहाँ पे अब इसमें सपोर्ट लेवल्स की बात कर लेते हैं तो सपोर्ट तो यही निकल के आ रहा है फिलहाल 5130, छोटा सपोर्ट। बड़े सपोर्ट की बात करते हैं तो बड़ा सपोर्ट करीब करीब ये पहला सपोर्ट है बड़ा, ये आ रहा है 4940। 4940 के नीचे जाएगा तो दूसरा सपोर्ट आ रहा है 4660, ये दो सपोर्ट है। तो चार हजार छह सौ, सॉरी, चार हजार पांच सौ अस्सी रुपए के आसपास, यानी चार हजार छह सौ रुपए का सपोर्ट है इनिशियल। तो इनिशियल सपोर्ट की हम बात करते हैं तो 4600 है, 4600 के आसपास आए तो शायद एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी इसको बोल सकते हैं, वहां पे एक अच्छा बाय होगा। और थोड़ा दो तीन साल का व्यू रखते हैं उसको ध्यान में रखते हुए अगर ये ब्रेक होता है तो फिर उस समय देखेंगे कि अगला टारगेट क्या होगा। एंड रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो सबसे पहले इसको क्रॉस करना पड़ेगा आज का हाई, यानी जो ये पचपन सौ रुपए के आसपास है, ये पचपन, अब तो ये ऑल टाइम हाई बनाएगा पचपन सौ रुपए के ऊपर ही। पचपन सौ जब तक क्रॉस नहीं करेगा जब तक ये रेंज में रहेगा, चार हजार छह सौ नीचे में एंड ऊपर में 5500, तो 4600 और 5500 ये लंबी रेंज हो गई। छोटी रेंज की बात करते हैं तो छोटी रेंज में ये आ गया 4900 नीचे में और ऊपर में वही 5500, ये छोटी रेंज हो गई। तो उस हिसाब से आपको देखना चाहिए Polycab India को। शेयर होल्डर पैटर्न देखते हैं तो शेयर होल्डर पैटर्न भी इसका काफी स्ट्रांग है। शेयर होल्डर पैटर्न में यहाँ देखेंगे तो करीब प्रमोटर की होल्डिंग 66% है। धीरे धीरे ये लोग हल्की फुल्की कम कर रहे हैं और कैपेक्स पे ध्यान दे रहे हैं। एफ आई आई नौ साढ़े नौ परसेंट है, डी I I नौ साढ़े नौ परसेंट है एंड पब्लिक के पास चौदह साढ़े चौदह परसेंट होल्डिंग है। एंड यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर होल्डर कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं तो ये एक नेगेटिव है। ये शेयर होल्डर बढ़ने नहीं चाहिए, अगर जितना बढ़ेंगे ना इसका मतलब है स्ट्रांग हैंड्स के हाथ में से ये होल्डिंग्स निकलती जा रही है एंड ये होल्डिंग पब्लिक के पास बढ़ती जा रही है, क्योंकि करीब करीब तीन साढ़े तीन लाख शेयर होल्डर हो गए नंबर ऑफ शेयर होल्डर, तो ये काफी ज्यादा है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट भी बोल सकते हैं इसको। अब देखो अब ये शेयर कब तक ऊपर जाएगा या कहाँ से ये रिवर्स आता है नीचे की साइड में ऊपर कहाँ जाता है वो आगे पता चलेगा। तो फिलहाल ये बीच में अटका हुआ लग रहा है मेरे को, नीचे में मतलब पैंतालीस सौ छियालीस सौ आएगा तो शायद एक वहां कॉन्फिडेंस आएगा लेने में। इस भाव पे तो कुछ कह नहीं सकते, मार्केट अगर वैल्यू कर, करेगा तो वहां फिर हो सकता है कि साठ का पी जाता है तो फिर ये वैल्यू बहुत तेजी से यहाँ पंद्रह बीस परसेंट का जंप दिखाई देगा, वैसे आपको देखना चाहिए। तो आज का वीडियो यहीं पर होता है, साथ में टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए, वहां भी हम लोग काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहीं से ज्वाइन करें।
डायरेक्ट सर्च ना करें टेलीग्राम पे, क्योंकि काफ़ी फेक चैनल वहाँ है, तो आप गलत चैनल पे ना फंस जाएं, इसलिए आप सही चैनल पे जाएंगे तो लिंक से ही जा, जाना पड़ेगा आपको, जो डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, तो वहां से जा सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, एंड uh, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.